तो आज हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं हीट चैप्टर के बारे में, जो कि यहाँ पे class 7 का फोर्थ चैप्टर है। तो इसमें जो हम यहाँ पे टॉपिक कवर करेंगे वो है यहाँ पे कौन सा, transfer of heat. अब यहाँ पे transfer of heat का मतलब क्या हुआ, यहाँ से आपको इसका मतलब इसके टॉपिक के नेम से ही पता चल रहा होगा कि यहाँ पे क्या हो रही है, HeatTransfer हो रही है। और जो यहाँ पे HeatTransfer होती है वो यहाँ पे होती कैसे है, हम उसके बारे में अब यहाँ पे डिस्कस करेंगे। मान लो कि यहाँ पे एक हॉट ऑब्जेक्ट है, ये जो हमारा ऑब्जेक्ट है ये हमारा यहाँ पे क्या है, हॉट है। और एक यहाँ पे क्या है, हमारा कोल्ड ऑब्जेक्ट है। ये हमारा यहाँ पे कौन सा ऑब्जेक्ट है, ये हमारा कोल्ड ऑब्जेक्ट है। मान लो कि इसका जो टेम्परेचर है यहाँ पे कितना है, ये हमारा है 50 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है। और इस ऑब्जेक्ट का जो टेम्परेचर है वो है यहाँ पे 10 डिग्री सेल्सियस। अब होगा क्या, जब मैं यहाँ पे दोनों ऑब्जेक्ट को पास में रखूंगा, अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, दोनों ऑब्जेक्ट को पास में रखूंगा, तो इसकी जो हीट है पहले वाले ऑब्जेक्ट की वो यहाँ पे सेकंड वाले ऑब्जेक्ट में क्या होगी, ट्रांसफर होने लगेगी। उसी को यहाँ पे क्या बोला गया है, transfer of heat बोला गया है। और यहाँ पे एक कंडीशन में HeatTransfer नहीं होगी, जब यहाँ पे दोनों ऑब्जेक्ट का जो टेम्परेचर है वो यहाँ पे क्या होगा, सेम होगा। मान लो इसका टेम्परेचर भी यहाँ पे 30 डिग्री सेल्सियस है और इस वाले का टेम्परेचर भी यहाँ पे क्या है, 30 डिग्री सेल्सियस है। जब यहाँ पे दोनों ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर सेम होगा तो वहाँ पे कोई भी transfer of heat नहीं होगी। अब जो यहाँ पे transfer of heat होती है वो यहाँ पे तीन तरीके से होती है। कौन-कौन से तरीके से होती है, तीन तरीके से होती है। पहला है यहाँ पे बाय conduction, दूसरा है यहाँ पे बाय Convection और तीसरा है यहाँ पे बाय Radiation। तो तीनों को हम यहाँ पे बारी-बारी से समझेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ conduction की। तो सबसे पहले यहाँ पे हम जान लेते हैं कि conduction होता क्या है। तो conduction में जो HeatTransfer होती है वो सिर्फ किस में होती है, सॉलिड में होती है। यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, जो conduction में HeatTransfer होती है वो किस में होती है, सिर्फ सॉलिड में होती है। ऐसा क्यों होता है कि सिर्फ सॉलिड में ही होती है conduction? वो इसलिए होता है क्योंकि जो सॉलिड के पार्टिकल्स होते हैं वो काफ़ी क्या होते हैं, पास-पास होते हैं। ये हमारा एक सॉलिड ऑब्जेक्ट है और इसके जो पार्टिकल्स होते हैं वो काफ़ी पास होते हैं और ये फ्रीली मूव नहीं करते। फ्रीली मूव नहीं करने के कारण जो इसमें यहाँ पे conduction की प्रोसेस हो पाती है। तो अगर मैं यहाँ पे आपको conduction की एक एग्जैक्ट डेफिनेशन बताना चाहूँ तो वो यहाँ पे कुछ ऐसी होगी, a transfer of heat from the hot part of a material to its colder part is called conduction. तो यहाँ पे क्या होगा, जो हॉट पार्ट की हीट है वो कहाँ पर जाएगी, कोल्ड पार्ट की तरफ जाएगी, without the movement of material. इसमें जो यहाँ पे क्या होगा, मटेरियल की कोई भी मूवमेंट नहीं होगी।
जैसा कि हम यहाँ पे आगे पढ़ेंगे Convection के बारे में, वहाँ पे क्या होता था, जो एयर और वाटर के पार्टिकल्स हैं वो यहाँ पे फ्रीली मूव कर पाते थे, जबकि यहाँ पे ऐसा नहीं है। जो यहाँ पे Conduction की प्रोसेस होती है वो सिर्फ यहाँ पे सॉलिड मटेरियल में होती है और इसके पार्टिकल्स फ्रीली मूव नहीं कर पाते हैं। वो एक जगह से दूसरी जगह जो HeatTransfer करते हैं वो वाइब्रेशन के कारण कर पाते हैं। अब वो मैं बताऊंगा कि होता क्या है। तो इसको यहाँ पे समझने के लिए हमें यहाँ पे एक एक्टिविटी परफॉर्म करनी पड़ेगी और उस एक्टिविटी को यहाँ पे हम कैसे परफॉर्म करेंगे जानिए, देखते हैं। तो मान लो कि हमने यहाँ पे क्या करा, एक कैंडल ली है, ये हमने यहाँ पे क्या ली है, एक कैंडल ले ली है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, ये हमने यहाँ पे कैंडल बना ली, इसको हमें यहाँ पे एक एल्यूमिनियम या एक आयरन रॉड लेनी है। मान लो कि हमने यहाँ पे एक एल्यूमिनियम रॉड ले लिया। अब हमें यहाँ पे कुछ नहीं करना, हमें यहाँ पे क्या करना है, तीन नेल लेनी है। नेल यहाँ पे क्या होता है, जो कील होती है इसको बोला गया है। उस नेल को यहाँ पे क्या करेंगे, वैक्स से चिपका देंगे। क्या करेंगे, वैक्स। वैक्स जो यहाँ पे कैंडल की होती है उसको यहाँ पे बोला गया है। वैक्स से क्या करेंगे, इस उसको इसके किनारे पे लगा के इसको यहाँ पे स्टिक कर देंगे एल्यूमिनियम रॉड में। तो हम यहाँ पे तीन जगह पे लगाएंगे थोड़े गैप में। तो हमने एक यहाँ पे लगा दी, एक यहाँ पे लगा दी सेकंड, और एक यहाँ पे लगा दी। मान लो हमने यहाँ पे थ्री नेल लगा दी वैक्स से स्टिक करके एल्यूमिनियम रॉड पे। अब होगा क्या, जैसे जैसे यहाँ पे इसमें क्या, इसके अंदर पार्टिकल्स हैं जो सॉलिड होते हैं ऑब्जेक्ट, उसमें क्या होते हैं, अंदर पार्टिकल्स होते हैं जो कि काफ़ी पास पास होते हैं। अब यहाँ पे होगा क्या, जैसे कि मान लो कि यहाँ पे फर्स्ट पार्ट यहाँ पे हीट होना स्टार्ट हुआ और जैसे ही यहाँ पे हीट होना स्टार्ट होगा, इसके जो अंदर के पार्टिकल्स होते हैं वो यहाँ पे वाइब्रेट करना स्टार्ट हो जाएंगे। वाइब्रेट कर करके वो यहाँ पे क्या करेंगे, हीट को आगे ट्रांसफर करेंगे। जैसे ही यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट में हमारा पहुंचेगा, जहाँ पे हमारी पहली नील लगी हुई है, और इसका वैक्स यहाँ पे क्या होगा, पिघलना स्टार्ट होगा, और जैसे ही पिघलेगा ये नील यहाँ पे क्या होगी, नीचे गिर जाएगी। फिर धीरे धीरे यहाँ पे इसके पार्टिकल्स वाइब्रेट करते करते आगे पहुंचेंगे, फिर सेकंड वाले के पास पहुंचेंगे, फिर सेकंड नेल यहाँ पे गिर जाएगी। सेम एज इट इज आगे बढ़ते बढ़ते तीसरे वाले के पास पहुंचेंगे और तीसरी नेल यहाँ पे क्या होगी, नीचे गिर जाएगी। तो इससे हमें यहाँ पे क्या पता चल रहा है, जो हीट है वो यहाँ पे क्या हो रही है, ट्रांसफर हो रही है हॉट पार्ट से कोल्ड पार्ट की तरफ, जिससे यहाँ पे हमारे तीनों जो नेल है वो यहाँ पे धीरे धीरे करके क्या होंगे, नीचे गिरने लगेंगे। तो इस एक्टिविटी से आपको पता चल गया होगा कि यहाँ पे जो Conduction की प्रोसेस है वो यहाँ पे कैसे हो पाती है, और इसकी डेफिनेशन मैं आपको पहले ही यहाँ पे बता चुका हूँ। और इस एक्टिविटी को चाहे तो हम यहाँ पे स्पून से भी कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे कैंडल के ऊपर चम्मच रखें और कुछ देर तक उसको ऐसे ही पकड़े रखें तो हमारा हाथ यहाँ पे क्या होगा, महसूस करेगा कि यहाँ पे जो चम्मच है वो यहाँ पे गर्म हो चुकी है। तो वो भी यहाँ पे Conduction के प्रोसेस ही होती है। और यहाँ पे Conduction की प्रोसेस किस में हो पाती है वो हम यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो Conduction की प्रोसेस हो पाती है वो उसी ऑब्जेक्ट में हो पाती है जो यहाँ पे क्या है, Good conductor of heat है।
होगा क्या यहाँ पे, जैसे कि अगर मैं यहाँ पे क्या ले रहा हूँ, दो चीज़ ले रहा हूँ। मान लो कि मैंने यहाँ पे एल्यूमिनियम रॉड की जगह, यहाँ पे हमने क्या ली थी, हमने एल्यूमिनियम रॉड ली थी, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, यहाँ पे हमने क्या ली थी, एल्यूमिनियम रॉड ली थी। अगर मैं इसकी जगह यहाँ पे वुडन कोई ब्लॉक ले लेता, अगर मैं यहाँ पे कोई वुडन ब्लॉक लेता तो क्या होता है यहाँ पे, वो हीट कर पाता, वो HeatTransfer कर पाता? नहीं कर पाता। क्यों नहीं कर पाता? क्योंकि जो यहाँ पे वुडन क्लॉक है वो यहाँ पे क्या है, बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। ये हमारे यहाँ पे क्या है, बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी और हीट है। और जो यहाँ पे एल्यूमिनियम रॉड है ये हमारा क्या है, Good conductor है। अब Good conductor से ये फायदा होता है, ये हमारे यहाँ पे क्या करता है, HeatTransfer इजी तरीके से कर पाता है। जबकि अगर मैं यहाँ पे कोई वुडन ब्लॉक लेता या कोई यहाँ पे अलग इंसुलेटर लेता तो वो यहाँ पे HeatTransfer नहीं कर पाता। तो ये पॉइंट भी हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, ध्यान में रखना पड़ेगा। अब यहाँ पे इसके क्या-क्या फायदे होते हैं उसके बारे में हम यहाँ पे जान लेते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा जो कुकिंग यूटेंसिल्स होते हैं जिसमें हम यहाँ पे खाना बनाते हैं, उसका जो यहाँ पे बॉटम होता है, बहुत से जो यूटेंसिल्स होते हैं उसका किसका होता है, कॉपर का होता है। किसका होता है यहाँ पे, कॉपर का होता है। कॉपर का इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पे क्या होती है, जो conduction है वो यहाँ पे क्या हो सके, इजी तरीके से हो पाए। क्या हो पाए, इजी तरीके से हो पाए, क्योंकि जितनी अच्छी वहाँ पे conduction होगी उतनी ज़्यादा अच्छे तरीके से HeatTransfer होगी, उतनी आसानी से हमारा जो खाना है बन पाएगा। इसलिए ज़्यादातर जो कुकिंग यूटेंसिल्स होते हैं उसका जो बॉटम होता है वो यहाँ पे क्या होता है, कॉपर का होता है। और ज़्यादातर जो हमारे कुकिंग यूटेंसिल्स होते हैं वो किसके बने होते हैं, यहाँ पे मेटल्स के बने होते हैं। जैसे कि हमारे यहाँ पे एल्यूमिनियम हो गया, स्टील हो गया, ये सब किसके बने होते हैं, मेटल्स के बने होते हैं। क्योंकि मेटल्स में जो conduction की प्रोसेस है वो यहाँ पे आसानी से हो पाती है। बट आपने एक चीज़ ध्यान में रखी होगी, जो इसका यहाँ पे हैंडल होता है वो यहाँ पे किसका बना होता है, इंसुलेटर का बना होता है, मतलब प्लास्टिक का बना होता है। वो इसलिए होता है क्योंकि जो प्लास्टिक होता है वो यहाँ पे क्या होता है, बैड कंडक्टर ऑफ हीट होता है, उसमें हीट आसानी से जो है ट्रांसफ़र नहीं हो पाती, जिसकी वजह से हमारा हाथ जो है वो जलता नहीं है और उसको हम यहाँ पे आसानी से यूज़ कर पाते हैं। तो इसलिए यहाँ पे जो उसका हैंडल होता है वो यहाँ पे क्या होता है, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का होता है, जहाँ पे HeatTransfer नहीं हो पाती है। होप आपको यहाँ पे जो conduction का टॉपिक है आसानी से समझ में आ गया होगा। अब हम यहाँ पे नेक्स्ट टॉपिक में इसका सेकंड पार्ट की बात करेंगे, जहाँ पे हम Convection की बात करेंगे। तो देखते हैं यहाँ पे Convection में क्या होता है।